स्कूल व्याख्याता और टीचर ग्रेड सेकंड के लिए एक दिसंबर से लाइव क्लासेस शुरू। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। टीचिंग के लिए जाने जाने वाला सिर्फ एक ही नाम parishkar अब करवाने जा रहा है आपको लाइव क्लासेस स्कूल व्याख्याता के लिए और टीचर ग्रेड सेकंड के लिए। यदि आप स्कूल व्याख्याता बनना चाहते हैं या टीचर ग्रेड सेकंड में अपनी जॉब निश्चित करना चाहते हैं तो आज इंस्टॉल करें parishkar world ऐप, हमारा कोर्स परचेज करें और लाइव क्लासेस के साथ अपनी नौकरी पक्की करें। खुशखबरी दोस्तों, आप लोगों की बेहद डिमांड पर अब parishkar world आप लोगों के लिए स्कूल व्याख्याता और टीचर ग्रेड सेकंड के लिए संस्कृत का कोर्स भी लॉन्च करने जा रहा है। तो यदि आप पढ़ना चाहते हैं संस्कृत तो आज ही डाउनलोड करें parishkar world ऐप और कोर्स परचेज करें। स्कूल व्याख्याता और टीचर ग्रेड सेकंड के लिए एक दिसंबर से लाइव क्लासेस शुरू। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। टीचिंग के लिए जाने जाने वाला सिर्फ एक ही नाम parishkar अब करवाने जा रहा है।
हाँ नमस्कार मित्रों, नमस्कार नमस्कार नमस्कार। मैं raghav Prakash हूँ, हिंदी का विद्यार्थी हूँ। दो दिन से दिल्ली में था और रात को वहाँ से एक बजे रवाना होकर अभी सुबह पाँच बजे पहुँचा हूँ। आपकी सेवा में हाजिर हूँ। देखो, आज ये शुरुआत हो रही है नई नौकरी की। रीट में हम लोगों ने जो कुछ प्रयत्न किया उसके परिणाम साफ हैं। रीट में सेकंड और थर्ड पोजीशन वो parishkar की है और उसमें ऑनलाइन की भी है। ऑनलाइन parishkar, आप सोचिए इतना जादू है parishkar के ऑनलाइन कोर्सेज में। पुलिस सब इंस्पेक्टर में ऑनलाइन कोर्सेज में जो काम हुआ वह भी बहुत साफ है। अगर parishkar world के आप ऑनलाइन जो कार्यक्रम उसको देखते होंगे, लेक्चर को देखते होंगे, तो उसमें महावीर बताएगा कि 100 प्रश्नों में से छियानवे, नाइन्टी सिक्स, सौ में से छियानवे प्रश्न ऑनलाइन कोर्स लेकर के हल किए। अब हम लोग सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड के लिए ये पाठ्यक्रम शुरू करने जा रहे हैं। ये बात मैं शुरू में इसलिए अपनी parishkar की बड़ाई करने के लिए नहीं कर रहा। बड़ाई करने से कोई अच्छा सकारात्मक असर होता भी नहीं, सब होशियार लोग हैं। मैं आपके भीतर विश्वास जमाने के लिए कह रहा हूं कि आपसे पहले रीट के माध्यम से पर पुलिस सब इंस्पेक्टर के माध्यम से लोग लाभान्वित हो चुके हैं, इतनी हाईएस्ट क्वालिटी तक जा चुके हैं, मेरिट ले चुके, मेरिट की बात कह रहा हूं मैं आपको। इसलिए आप बहुत निष्ठा के साथ, निष्ठा के साथ, विश्वास के साथ, अपने खुद के संकल्प और संघर्ष और मेहनत के साथ parishkar के इन कोर्सेज से आप जुड़िए। अपने मित्रों को, जिनके भी आप शुभ चिंतक हैं, हितैषी हैं, आप उनसे जोड़िए और घर बैठे भी आप ताकतवर बनिए, नौकरी मिलिए। अभी देखो मेरे पास में अजमल गरासिया और मंगल सिंह और मोनू मोनू तिलावत एंड लेखराज मोरोडिया, नईम खान, अनन्या सिंह शेखावत और प्रियंका वर्मा, पंकज आर्य, या बिल्कुल स्कूल व्याख्याता बन गए। पंकज आर्य देखो मेरे यहाँ पर 2017 में पढ़ करके व्याख्याता बन गए। हरिशंकर हमारे हैं, हरि हरिप्रकाश मीना है, व्यास हरिप्रकाश, आपको तो व्याख्याता के लिए तैयारी करनी चाहिए बेटे जी। अंश गो, आलोक वर्मा जी हैं, कांतिलाल हैं, तनिष्क कुमार हैं, या बिल्कुल आपको नमस्कार। भोमाराम गोदारा, तरुण और अलंकर, हरीश और विजय जेव और पंकज और हीना और विज निशा कौल और हरीश जांगेड़ और अज अजमल कुमार और तरुण बागड़ी और भोमाराम गोदारा बाड़मेर से, या विजय एंड राज ठाकुर, ओम बारूपाल, बहुत से बच्चे पहले से जुड़े हुए हैं। सचिन वर्मा, काफ़ी बच्चे अब नए भी जुड़ रहे हैं। मैं उन सबको बहुत नमस्कार करता हूँ। यूट्यूब पर आप बच्चे हैं, लेकिन मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि आप अगर बहुत गंभीर हैं, आप बहुत होशियार हैं तो भी, दामोदर पारिक होशियार था, उसने कहा था कि 122-25 मेरे नंबर आ जाएंगे रीट में, ऐसा था उसको। और जो ही parishkar से जुड़ा और उसके 150 में से 146 नंबर आ गए। वीडियो आप देखेंगे, देख लिया होगा आपने। और ऐसे नहीं कि कहीं पर भी पढ़ लिया और कैसे हो ना, मैंने सारी चीजों का विश्लेषण करवाया दामोदर से, और दामोदर ने हर चीज का बताया कि पीपीटी में क्या क्वालिटी, टेस्ट में क्या क्वालिटी है, विश्लेषणात्मकता की जो पढ़ाने का तरीका है parishkar का, वो परीक्षा में कैसे मदद करता है, वो गलतियां कैसे कम कराता है, वो सबसे अधिक से अधिक कैसे प्रश्न हल कराता है। या बनीता गुर्जर, पार्वती गुर्जर और चिमन और अनीता मीना ले, या हिंदी का लीजिए, वो तो लेना ही चाहिए अनीता, वो कोई बात नहीं है। सांवली मीना और चिमन और या बहुत thank you very much Hariprakash और निर्मला राजस्थानी और इन सबको, सन्नू और दिनेश और हमारे और दूसरे साथी यहाँ देखिए काफ़ी लोग ले चुके हैं। प्रिंसेस नंदिनी मानसी गुड्डू और शाहिस्ता, अखिलेश शर्मा और मनसिर गुड्डू और संगीता, काफ़ी बच्चे कोर्स ले चुके हैं और वो इस समय इस समय ऐप पे भी पढ़ रहे हैं और इस समय यूट्यूब पे भी देख रहे हैं। कमला कमला आप है, रामलाल मीना और लोकेश सेंट और नीलोफर अंसारी और आप, ये वीलू और पूजा और ममता कमला। तो आप सब लोगों को मैं ये कहना चाह रहा हूँ, शुरू से जुड़िए। अभी अभी पोस्ट आने वाली है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। आ, पोस्टें जा चुकी हैं, सरकार के पास जा चुकी हैं, अब आरपीएससी के पास जानी है और उसके बाद में विज्ञप्ति नहीं है। विज्ञप्ति के बाद ये ध्यान रखिएगा, विज्ञप्ति के बाद तीन महीने के बाद एग्जाम होने की आजकल स्थितियां चल रही हैं। विज्ञप्ति जाने होने जारी होने के बाद आप बहुत अच्छी तरह से तैयारी नहीं कर सकेंगे, इसलिए आपको करना ही है। अगर आपने रीट में पास हो गए हो तो भी, और रीट में सफल नहीं हो पा रहे हैं, अभी बहुत कम अंक आपको लग रहे हैं, तो भी Second Grade तो करना ही है। और ख़ास तौर से जो गवर्नमेंट के जो टीचर्स हैं जो इस समय नौकरी कर रहे हैं, थर्ड ग्रेड में, ग्रेड थर्ड में हैं, ग्रेड सेकंड में, तो ग्रेड थर्ड वालों को ग्रेड सेकंड के लिए, और अगर पीजी है तो उनको लेक्चरशिप के लिए करना चाहिए। ग्रेड सेकंड वालों को उनको बिल्कुल लेक्चरशिप के लिए करना चाहिए। उनके तो घर बैठे अब गंगा है। और ये क्वालिटी पहले नहीं था, अब पहले हम लोग थे भी लेकिन लोगों को विश्वास नहीं था। अब लोगों को विश्वास हो गया कि parishkar में क्वालिटी है और यहाँ ढंग से काम होगा। बिल्कुल लाइव के द्वारा, लाइव क्लासेस के द्वारा, आज से हम ये क्लासेस शुरू कर रहे हैं। लाइव क्लासेस के द्वारा आपको बहुत वो फीलिंग मिलेगी, वो चीज़ मिलेगी, वो क्वालिटी मिलेगी। और पीपीटी के द्वारा तो ऑफलाइन से भी अधिक मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर एग्जाम्पल्स मैं ज़्यादा अच्छी तरह से दे सकूँगा, वहाँ पर बोर्ड के लिखने में थोड़ा है। इस वजह से मैं तो स्वीकार करता हूँ इस मामले में कि हमारा जो पीपीटी का ऑनलाइन कोर्स बहुत रिच है, बहुत रिच है। वो Second Grade बनाने वाला, Second Grade मेरिट दिलाने वाला, व्याख्याता में मेरिट दिलाने वाला है। देखो आज ये जो वर्ण विचार वाला जो पाठ्यक्रम है, हमारे मेरे इस समय मैं तीन लोगों को पढ़ाऊंगा। अभी मैं हिंदी व्याकरण पढ़ाऊंगा। अब जब मैं हिंदी व्याकरण पढ़ाऊंगा, हिंदी शुद्ध तो है ही वो तो, क्योंकि हमारा शुद्धता के विरुद्ध एक युद्ध है, तो शुद्ध तो पर चलेगी चलेगी। ये हिंदी व्याकरण तीन के लिए, नंबर वन व्याख्याता पेपर फर्स्ट, पेपर फर्स्ट, व्याख्याता पेपर फर्स्ट में तीन चार प्रश्न आएंगे, उनके लिए हिंदी व्याकरण को पढ़ना पढ़ना ही है। नंबर टू व्याख्याता हिंदी व्याख्याता हिंदी, तो हिंदी वालों के ये हिंदी में जो जो पेपर हमारा सेकंड है, ये हिंदी second paper, paper second, इस पेपर सेकंड में भी तो इनको तो दोनों दृष्टि से पढ़ने हैं, फर्स्ट पेपर के लिहाज से भी पढ़ना है और सेकंड पेपर में भी पढ़ना है। व्याकरण, व्याकरण की बात कर रहा हूं। और तीसरा है हमारे आ, ग्रेड सेकंड, ये जो ग्रेड सेकंड है, ग्रेड सेकंड वाले, ये जो ग्रेड सेकंड वाले हिंदी वाले, हिंदी grade second Hindi, first paper नहीं, सेकंड पेपर हिंदी, जो ग्रेड सेकंड हिंदी है उसके लिए भी ये है। और ये जो वर्ण विचार का पाठ्यक्रम है, ये वर्ण विचार का पाठ्यक्रम वैसे इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं है, इसमें है। लेकिन बहुत से, मुझे मालूम है बहुत से बच्चे दोनों, ये दोनों के दोनों काफी जुड़े हुए हैं। ज्यादातर बच्चे, ज्यादातर बच्चे हैं Second Grade भी देंगे और फर्स्ट ग्रेड भी देंगे, इसलिए उनके लिए तो ये जो अगर व्याख्याता का कोर्स लिए हैं तो उनके लिए वर्ण विचार फ्री दे रहे हैं आज, और ये मूलतः Second Grade में। लेकिन ये जो लोग हैं इनके लिए मैं कहना चाहूं कि आप चाहें तो भले इतना दो दिन की क्लास है, तीन दिन भी होगी, तीन दिन में ये वर्ण विचार खत्म हो जाएगा। आप तीन दिन के बाद में जब मैं संधि शुरू करूंगा, बिल्कुल आपके वर्ण विचार नहीं है लेकिन आपके संधि तो है ही, जब मैं संधि शुरू करूंगा तब आप जो व्याख्याता पेपर फर्स्ट में मुझसे हिंदी पढ़ेंगे, वे भले दो तीन दिन न देखें कोई बात नहीं, वे अपने समय का और कहीं उपयोग कर सकते हैं। लेकिन ये जो वर्ण विचार है, ये वर्ण विचार संधि को अच्छी तरह से वैज्ञानिक ढंग से समझने में मदद करेगा। इसलिए खासतौर से व्याख्याता हिंदी और ग्रेड सेकंड हिंदी वाले उन विद्यार्थियों को तो ये पढ़ना ही पढ़ना चाहिए। इसलिए इस वर्ण विचार को अच्छी तरह से पढ़िएगा और मैं इसको आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। आ, आ, हरिप्रकाश जी, नीलोफरन, हितेशन, आप सब लोग, आशुतोषन, कृष्णोटा, फिर बच्चे जुड़ रहे हैं। और अब देखिए, आप अभी कई महीनों तक ये कार्यक्रम चलेगा। मैं आपको जो ग्रेड सेकंड वाले हिंदी वाले हैं और व्याख्याता हिंदी वाले हैं, मैं स्वयं उसमें व्याकरण, व्याकरण और काव्यशास्त्र, व्याकरण और काव्यशास्त्र, ये दो मैं पढ़ाऊंगा। ये दो पार्ट तो मैं पढ़ाऊंगा और रचनाएं और हिंदी साहित्य का इतिहास वो काफी कुछ तथ्यात्मक है, वो हमारे दूसरे और साथी पढ़ाएंगे। डॉक्टर किरण शर्मा पढ़ाएंगी, डॉक्टर रीटा जी पढ़ाएंगी, वो इसको पढ़ाएंगी। और शिक्षण विधियां वो भी हमारी अलग से पढ़ाई जाएंगी आपको, इसलिए पूरा कंप्लीट होगा। लेकिन मैं फिर भी ये कहना चाह रहा हूं, जो, जो निर्भर करता है Second Grade और फर्स्ट ग्रेड, वो व्याकरण और काव्यशास्त्र पर पड़ता है। व्याकरण और काव्यशास्त्र पर अगर आपकी अच्छी मास्टरी हो गई, 90% से ऊपर मार्क्स ले आए इन दोनों में, जो संभव है, और जो लोग लाए हैं, तो फिर आप समझिए कि आपका अच्छी मेरिट में आना और नौकरी लेना बिल्कुल संभव हो जाता है। इसलिए इन दो चीजों को बहुत अच्छी तरह से पढ़ने की आप कोशिश कीजिए। मैं इसके साथ में इसको शुरू करता हूं, वर्ण विचार को। आप सबसे पहला सवाल यह है कि ये वर्ण क्या है? वर्ण क्या? देखो, वर्ण का मतलब है ध्वनि, ध्वनि। लेकिन ध्वनि तो मैं अगर इसको बजाऊं, ये भी ध्वनि है। बोर्ड को बजाने की जो ध्वनि आ रही है ये ध्वनि है, लेकिन ये वर्ण नहीं है। इसका मतलब कौन सी ध्वनि? वह ध्वनि जो भाषा में उच्चरित अविभाज्य ध्वनि। दो बातें हो गई, भाषा में उच्चरित। देखो, ध्वनि तो बहुत बड़ी चीज है, ये ध्वनि है, लेकिन इसमें जो भाषा में उच्चरित, भाषा में उच्चरित जो ध्वनि है वो वर्ण है। अगर रेलवे इंजन की आवाज आ रही है, ट्रक की आवाज आ रही है, पेड़ के गिरने की आवाज आ रही है, हवा के चलने की जो आवाज आ रही है, वो ध्वनि तो है, लेकिन वो वर्ण नहीं है। अब वर्ण में भी मैं बोल रहा हूं तो मैं वर्ण बोल रहा हूं, आपके कानों में वर्ण पहुंच रहे हैं, लेकिन उसमें अविभाज्य ध्वनि यानी ऐसी ध्वनि जिसके फिर और टुकड़े नहीं हो सकते। जैसे का है, का वर्ण नहीं है, का के तो टुकड़े हो सकते हैं, इसके तो टुकड़े हो गए ना, क और आ, तो ये एक वर्ण नहीं है तो दो वर्ण है। अब क के टुकड़े नहीं हो सकते तो फिर क वर्ण है, और आ के टुकड़े नहीं हो सकते। हम लोग कहते हैं ए रे आ, नो, ए अलग स्वर है और आ अलग स्वर है, तो संधि में बन जाता है। लेकिन ए का बोलने का तरीका ए आ, ये देखिए तरीका ही अलग है, ए आ दोनों अलग अलग वर्ण है, इसलिए ए अलग वर्ण है, आ अलग वर्ण, दोनों अलग अलग स्वर है। तो आप देखो ये जो वर्ण है ये अविभाज्य है, तो आप इसको भाषा में उच्चरित होना चाहिए। भाषा के अलावा जो ध्वनि है वो वर्ण नहीं है। और भाषा में तो हम शब्द के शब्द उच्चरित करते हैं, वो वर्ण नहीं है, वर्ण समूह है, इसलिए वो अविभाज्य होना चाहिए। जैसे ए, ई, क, ब। देखो यहां पर अगर यहां पर ये लिख देता ना मैं, तो ये एक वर्ण नहीं है, ये दो वर्ण है। हमारे यहां पर देवनागरी लिपि में, आगे देवनागरी लिपि का प्रसंग आया था, पढ़ेंगे हम। देवनागरी लिपि आक्षरिक लिपि है, ये वार्णिक लिपि नहीं है। ये एक वर्ण को नहीं लिखते, इसमें दो दो वर्णों को लिखा जा रहा है। ये दो वर्ण, इसको लेकर के कै बना। इसलिए लिखने के रूप को आप ऐसा न समझें कि कै एक वर्ण है, कै दो वर्ण है, कै और ए, और बै भी दो ही वर्ण है, बै और ए। इसका मतलब ये देखो हल लगा हुआ, यह है वर्ण, यह है वर्ण। फिर ये दो चीजें और देखिए, हमारा सब ज्यादातर लोगों का ध्यान, ज्यादातर लोगों का ध्यान स्वर और व्यंजन को ही वर्ण मान लेते हैं। गलत। स्वर्ण और व्यंजन के अलावा संस्कृत भाषा में और हिंदी में भी दो वर्ण और हैं, और एक है अनुस्वार। अनुस्वार स्वर और व्यंजन दोनों से अलग चीज है, इसलिए स्वर और व्यंजन में जबकि वो भी ध्वनि है और उसका बड़ा महत्व उससे तो है। आ, हमारा हमारा देखो आ, आ, ये ये है अंश, अंश अलग चीज। अब देखो ए, इसकी इसकी वजह से अर्थ हमारा बदलता है। तो इसका मतलब है कि इस अनुस्वार का भी अपना महत्व है और इस विसर्ग का भी अपना महत्व है। विसर्ग अगर राम कहोगे तो अलग अर्थ है, और रामः कहोगे तो बिल्कुल ये कर्ता कारक में आ गया, ये विभक्ति बन गया, इसका अपना महत्व है। इसका मतलब अनुस्वार और विसर्ग ये भी वर्ण है। हम इनको वर्णों में ध्यान ही नहीं आते, हम तो स्वर और व्यंजन को मानते नहीं। भाषा में उच्चरित कोई भी ध्वनि वह वर्ण है, और उसमें स्वर और व्यंजन, यह है स्वर, यह है व्यंजन और यह है अनुस्वार और यह है विसर्ग। ये चार प्रकार की हमारी जो ध्वनियां हैं ये सब वर्ण कहलाती। मैं बिल्कुल जड़ से बताऊंगा और जितनी मेरी सामर्थ्य है उस हिसाब से सब कुछ बताने की कोशिश करूंगा। आ, मैं यहां पर आपको और बात बता दूं, मैं अलग से एक वीडियो जारी कर रहा हूं आज ही, आप लोग ऑनलाइन उसको देख सकते हैं। रीट में हमने जो प्रश्नों के उत्तर बताए थे, नौ नौ में से आठ को माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने ग्रहण किया है और अपने की में चेंज किया है, कुछ को रद्द किया है, कुछ के दो दो विकल्प सही माने, इंग्लिश में दो विकल्प सही माने, हिंदी में भी दो विकल्प सही, भाववाचक संज्ञा के दो विकल्प माने। मैं आज उसका विश्लेषण आपके पास प्रस्तुत करने जा रहा हूं। आप समझिए कि किस प्रकार से जो प्रामाणिकता parishkar की ओर से हम देने की कोशिश कर रहे हैं, प्रमाण सहित, और वो बिल्कुल किताबों के फोटो की दिए, लोगों ने भी उसको प्रमाण भेज दिया और हमारा खुद का भी वीडियो सामने था। हमारे एक्सपर्ट्स देखते हैं, आरपीएससी जाने वाले, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड वाले एक्सपर्ट्स और राजस्थान सबॉर्डिनेट सर्विस वाले वो उसके एक्सपर्ट सब parishkar के वीडियो, वीडियो देखते हैं। इसलिए उनको मालूम है कि parishkar क्या स्टैंड ले रहा है और वो किस प्रमाण, क्योंकि ऐसे नहीं बोलते हम, हम प्रमाण के साथ बोलते हैं। वो प्रमाण प्रस्तुत किया। आखिर सोचिए, 9 में से एक हमारा साइकोलॉजी का उन्होंने प्रश्न नहीं माना, लेकिन 9 में से 8 प्रश्न, जिसमें हिंदी के प्रश्न थे, संस्कृत के थे और शिक्षा मनोविज्ञान के थे और इंग्लिश के थे, इन चारों के 8 प्रश्नों को ज्यों का त्यों स्वीकार किया है। ये हमारी विनम्र प्रस्तुति है जो हम लोग इस काम को कर रहे हैं और प्रमाण के साथ कर रहे हैं। इसलिए यहां पर भी जो कुछ मैं पढ़ाऊंगा, जो भी बताऊंगा, वो प्रमाण के साथ बताऊंगा। तो केवल स्वर को और केवल व्यंजन को वर्ण मान लेते हैं। मैं आपको बता रहा हूं कि नहीं, ये दो ही क्यों, ये हमारा जो अनुस्वार है वो भी वर्ण है और विसर्ग भी वर्ण। अब आप देखिए वर्ण, ये हमारे चार है। देखो वर्ण में क्या क्या है, एक है स्वर जो मैंने बताया, ये स्वर, एक है व्यंजन, ये रहा व्यंजन, और एक है विसर्ग और एक है अनुस्वार। इन चारों को आप वर्ण समझिएगा। बिल्कुल बहुत वैज्ञानिक ढंग से हम लोग हिंदी पढ़ेंगे और उसके बाद में बिल्कुल अपने यास मंगल सिंह, अनन्या और तुलछाराम और श्याम सुंदर, या आ, ये देखिए श्याम सुंदर कह रहे हैं कि उत्कर्ष के सभी ऑप्शन गलत हुए। अब आप समझ लीजिए, बहुत रो गए, रो गए लोग जिन्होंने रीट का कोर्स लिया था, रीट के जंगल में फंसा दिया। तीन तीन चार चार टीचर्स की, जो चाहो पढ़ो। अरे रीट वाला बच्चे को एक को सिलसिलेवार ढंग से बता दो कि आप इधर चले जाओ, चार रास्ते हमारे, चले जाओ कहीं से चले जाओ। बेचारा एक रास्ते में गया और थोड़ी दूर जाकर के देखा, वापस आया, फिर दूसरे में गया, फिर गया, वापस आया। कंफ्यूज हो गए बच्चे। अब ये जो है तो यह है, आप लोग खुद ही खुद जान रहे हो आप उनके उनके कैसे कैसे। आरएस मेंस के लिए भाई देवेंद्र डांगी जी, आरएस मेंस के लिए आप, मैंने कोर्स बहुत अच्छा बना रखा है और उसमें खास तौर से संक्षिप्तीकरण, वृद्धिकरण, निबंध वगैरह उन सबके कोर्सेज मैंने डाल रखे हैं, आप उनसे तैयार कीजिए। बहुत से बच्चे आरएस का कोर्स खूब ले रहे हैं मेरे से, खूब आरएस का कोर्स, आरएस मेंस का हिंदी का कोर्स बहुत बच्चे ले चुके हैं और लेते जा रहे हैं, आप उसको लीजिएगा। या अब देखिए आप, चतुर सिंह जी यहाँ पर, तनिष कुमार यहाँ नहीं पढ़ाएंगे, यहाँ, यहाँ इसमें ऑनलाइन पे नहीं है, वो तो वहाँ भरतपुर में पढ़ाते हैं। तो यहाँ पर, तो यहाँ पर जो पढ़ाया जाएगा वो डॉक्टर किरण शर्मा, वो पहले भी पढ़ा चुकी है, सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड पिछली बार भी पढ़ा चुकी ऑनलाइन में, और ये लोग हमारे यहाँ पढ़ाएंगे। आ, अरे भाई भरत धाकड़ सर जी पूरी रीट में एक बार भरत धाकड़ अभी ले लूँ, मेरे मेरे क्या मेरा मेरी तो जीभ सफल होगी आप लोगों के। निर्मला राजस्थानी और आ, मेहरा सिंह, मैं तो बहुत बच्चों के नाम लेकर के, ललिता प्रजापत और राम बाबू सिंह और वसीम और सैनी और इधर आ, मानसी और मानसी मुकेश नायक और पूजा अयास, हिंदी साहित्य का इतिहास टॉपिक आप क्लास ले लो, आपका पढ़ाया हुआ ज़्यादा समझ में आता है हिंदी साहित्य के इतिहास में। बेटा मेरे लिए व्याकरण और काव्यशास्त्र में ज़्यादा समझने की चीज़ें हैं, हिंदी साहित्य के इतिहास में ज़्यादा मामले नहीं है, वो बहुत तथ्यात्मक है, ये अवधारणात्मक है। मैं जो चीज़ें पढ़ाऊंगा वो अवधारणात्मक बताऊंगा और वहाँ फैक्चुअल है, फैक्चुअल चीज़ें हैं वहाँ पर, और वो लोग पढ़ाएंगे आपको। देखो सबसे पहले समझिए स्वर क्या है। स्वर, स्वर और व्यंजन का अंतर नहीं है, इसलिए यह क्यों अर्ध स्वर है और वह अर्ध क्यों स्वर है, इसको आप कैसे समझेंगे? ये आधा तो स्वर है और आधा व्यंजन है, इसको हमें समझना पड़ेगा। हमारा री संस्कृत में तो स्वर था और अब हिंदी में स्वर नहीं है, ये, ये जो री ये स्वर नहीं है, इसकी कंसेप्ट को आप समझ ही नहीं पाएंगे जब तक ये नहीं समझाना कि स्वर क्या होता है और व्यंजन क्या होता है। आप लोग अभी तो नौकरी ले लोगे, लेकिन उसके बाद में वो बच्चे आपकी जान खाएंगे जिंदगी भर और कहेंगे साहब री स्वर कैसे नहीं है, तो फिर आप कैसे बता पाओगे? इसलिए समझिए एक एक चीज को बारीकी से समझिए, बहुत वैज्ञानिक ढंग से, वैज्ञानिक ढंग से मैं समझाने की कोशिश करूंगा। स्वर का मतलब क्या है? बिना बाधा के सतत उच्चारण, लगातार उच्चारण कर सकते हैं और बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता के उच्चरित। दो खास विशेषताएं स्वर की। ये ऐसे आ भी सकता है, ये प्रश्न ऐसे ऑब्जेक्टिव टाइप भी आ सकता है। उस वर्ण को क्या कहते हैं जो बिना बाधा के उच्चरित होता है? उस वर्ण को क्या कहते हैं जो सतत रूप से उच्चरित होता है? स्वर। ये देखो स्वर, इस प्रकार के प्रश्न भी बन सकते हैं। अब क्या है कि हमारे यहां खासतौर से दो प्रकार की भाषा में वर्ण है, दो प्रकार के। एक, उनको बोलते समय कहीं न कहीं मुंह में बाधा पैदा होती है, फिर बाधा हटती है और एक पटाखे विस्फोट के रूप में उच्चरित होता है, उसे कहते हैं व्यंजन। और जिन वर्णों को आप बिना बाधा के लगातार बोल सकते हो और बिना किसी और दूसरे वर्ण की सहायता से बोल सकते हो, उन्हें कहते हैं स्वर। देखो स्वर हमारे सतत बोल सकते, ऐ, जितनी फेफड़ों में सांस है बिना बाधा के लगातार ए, आ, ई, उ, ओ, या ये स्वर है। समझने की कोशिश कीजिए, ये हमारा स्वर है। तो इसमें एक तो लगातार उच्चारण, सतत में तय के हल नहीं लगता। कई लोग तय को देखते अंत में हल लगा देते हैं, नो। तो जो लगातार उच्चारण हो सकता है वो है स्वर। और दूसरा, बिना किसी अन्य ए को बोलने के लिए नहीं, लेकिन अगर व्यंजन आएगा, व्यंजन में बोलेंगे अगर आप, तो इसको कितना भी जल्दी बोलो का, तो क बोलने के बाद भी थोड़ा सा अ निकलेगा। इसका मतलब व्यंजन को आप स्वर की सहायता के बगैर बोल ही नहीं सकते, क्योंकि व्यंजन में जो भी ध्वनि बाद में निकलेगी, जो भी हवा बाद में निकलेगी, थोड़ी सी क बोलने के बाद में वो स्वर निकलेगा। तो आप देखिए, अभिव्यंजन की जो परिभाषा आएगी वो ये है कि वो स्वर की मदद से उच्चारित होता है। आ, ये व्यंजन मुख में कहीं न कहीं बाधा उपस्थित होगी और फिर बाधा के हटने से उच्चारित होगा। हमारे गले से लेकर और होठ तक ये पूरा का पूरा मुख है, कहीं न कहीं हम बाधा खड़ी करते हैं। देखो, गले में बाधा खड़ी करते हैं तो पहला आता है क ख ग घ ङ। क, देखिए बोल के देखिए, क क, हमने गला दबाया अपना अपने आप, और फिर उस गले को खोला और तब क भाई साहब आए, क ख, ये यहां से शुरू होता है। और उसके बाद में फिर आकर के दांत के साथ अवरोध खड़ी कर देते हैं, त थ त, पहले दांत के जीभ लगा दी और फिर जीभ हटाई, तब जाकर के तय बोला, त थ, इसी तरह से होठों से प फ ब भ म, होठों में अवरोध कर दिया, कहीं पर जीभ को और ऊपर ले गए, तालू पे ले गए, च छ ज झ, कहीं और मूर्धा पे ऊपर ले गए, ट ठ ड ढ, कहीं न कहीं गले से लेकर होठों तक बाधा बिना ये देखिए मुख में कहीं न कहीं बाधा उपस्थित होगी और फिर बाधा को हटाया जाएगा, उससे होगा। और यहां पर एक स्फोट के रूप में होता है, बिल्कुल एक पटाखा छूटता है, निरंतरता नहीं होती। आप क को लगातार नहीं बोल सकते, ए बोल सकते हैं, ए क क क क क क क क, बीच बीच में ए आता जाएगा। इसका मतलब क को आप एक ही बार बोल सकते हैं, बीच में थोड़ा सा कुछ न कुछ तो स्वर आएगा ही। यानी व्यंजन में सततता निरंतरता नहीं होती, स्वर में सततता निरंतरता होती है। ये स्वर और व्यंजन का बेसिक डिफरेंस मैं बता रहा हूं आपको। मैं फिर आपको कह रहा हूं, हम मैं री को जब बताऊंगा, री, तो री हिंदी में री हो गया है, यानी र और ई हो गया है, यानी ये स्वर नहीं रहा, ये जो है हमारा व्यंजन बन गया है, क्योंकि इसमें आप लगातार री को बोल ही नहीं सकते। पहले संस्कृत में री स्वर था, क्योंकि तब बोलते थे री, इस प्रकार का बोला जाता था। अब इसको बोलते हैं रे बोलते हैं, पहले तो रे व्यंजन, फिर री। अब तो री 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 को लगातार नहीं बोल सकते, आपको री बोला बात खत्म। अब देखिए, और ये सर स्वर की सहायता से मैंने बताया, स्वर की सहायता से प्रश्न फिर बन गया, वह उस वर्ण का नाम बताइए जो स्वर की सहायता से उच्चरित होता है, व्यंजन, इसलिए व्यंजन के साथ। जो मुंह, मुंह विविर, विविर का मतलब बिल, ये बिल हमारा मुंह एक बिल है, इस मुख विविर में बाधा से जो उच्चरित होता है वो कौन वर्ण है? बाधा, व्यंजन। अब देखिए विसर्ग, ये विसर्ग एक अलग चीज है और ये अनुस्वार है, और ये दोनों का स्वर और व्यंजन से योग नहीं है, ये स्वर और व्यंजन से अलग है, स्वर और व्यंजन से अलग है। तो स्वर और व्यंजन, इसलिए इनको कहते हैं अयोगवाह, जो न स्वर के साथ योग स्थापित करते हैं न व्यंजन के साथ स्थापित करते हैं। ये स्वर और व्यंजन दोनों की प्रकृति से अलग ध्वनियां हैं, इसलिए इनको कहा अयोगवाह। अयोगवाह स्वर के बाद आगमन होता है इन दोनों में, इसलिए एक का तो नाम ही अनुस्वार रख दिया। अनुस्वार, अनुस्वार का मतलब क्या है? अनु और स्वार, स्वार बना है स्वर से, यानी स्वर के बाद उच्चरित होता है। जैसे देखिए ये शब्द अंश, अंश। अब देखो यहां पर अंश में हुआ क्या, यहां पर है ए, यहां पहले स्वर है, ये स्वर है, फिर अनुस्वार है और फिर श है, यानी इस अनुस्वार के पहले क्या आ गया? स्वर। अंश में तो ए साफ ही दिख रहा है। अगर ये हंस भी है, हंस, तो आप देखिए पहले है है, फिर है ए, फिर है अनुस्वार और फिर है स और ए। इसका अनुस्वार के पहले क्या आ गया? ए। स्वर जरूर आएगा, तो पहले स्वर आएगा और उसके बाद अनुस्वार आएगा, इसलिए इसका नाम है अनुस्वार, स्वर के बाद में आने वाला। और यह है विसर्ग। विसर्ग का मतलब वी, और सर्ग, सर्ग का मतलब है सृष्टि, रचना। यह विशेष प्रकार की रचना ध्वनि के दुनिया में, न तो स्वर जैसी रचना है और न व्यंजन जैसी रचना है। तो स्वर और व्यंजन से विशिष्ट दिखाने के लिए इसको कह दिया विसर्ग, तो ये विसर्ग हो गया। आ, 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 तनिष कुमार, आप अलग से बात कीजिए, हमारी हमारी आईटी टीम से अलग से बात कीजिए। अगर आपके माँ बाप कोरोना से शांत हो गए हैं तो आप अलग से बात कीजिए, है ना, अलग से बात करनी, अलग से फ़ोन करना आपके साथ में ही है। आ, पटवार में बोर्ड ने विलोम शब्द सत्कृत रथ को सही माना है, आप तो ये ये है वो नहीं माना उन्होंने, संतुष्ट बिल्कुल सही कह रहे हैं अमित कुमार जी। एक्चुअली इसको निरादृत निरादृत का जो है आदृत और निरादृत करना चाहिए था, लेकिन अब ठीक है, कुछ कुछ तो उनकी चलती है, क्या करें, चलती है, चलाया उन्होंने। अब कितना लड़ें कितना करें, फिर हाई कोर्ट का मामला, फिर हम डायरेक्ट लड़ नहीं सकते, हम नहीं लड़ सकते, क्योंकि वहां जिस जिसका रोल नंबर है वही एप्लीकेंट हो सकता, parishkar तो हो ही नहीं सकता। आ, राम का वर्ण करता है तो इसमें आ को क्यों नहीं तोड़ सकते? आ मूल स्वर है, आ एक ही तरह से उच्चारित होता है आ। आप हम लोगों को ये जो संधि करते हैं ना हम लोग, ए और ए, ए और ए बराबर आ नहीं होता, ए और ए बदल करके आ में बदल जाते हैं। अगर ए के बाद ए और बोलो तो ए, यही तो होगा, ए और ए के बाद फिर ए बोलो, ए ए ए ए ए ए सिंगल ए ए ए दो ए, तो एर ए आ नहीं होता, ये तो संधि होने पर उस पर बल डलने के कारण आ बना है, वो अलग स्वर है। इसका मतलब आ, ए और ए का योग नहीं है ध्वनि के उच्चारण की दृष्टि से, ए अलग स्वर है, ए आ, ये देखिए मुंह ज्यादा खुल गया, अलग स्वर है। ए भी मूल स्वर है, आ को संयुक्त स्वर मत समझ लेना कहीं एर ए संयुक्त स्वर है ना। इसी प्रकार से ये छोटी और ये छोटी दीर्घ संधि बनती है, लेकिन ये अलग स्वर है और ये अलग स्वर है, दोनों के बोलने के तरीके अलग अलग है। ये भी मूल स्वर है और ये भी मूल स्वर है, इसलिए आप लोग हम संधि से ऐसा ना समझें कि इन दोनों के योग से आ बना, आ अपने आप में स्वतंत्र स्वर है। अब देखो ये जो है मैं पहले बता चुका, इसको इनको अयोगवाह बोलते हैं, और ये प्रश्न आ चुका आ जाएगा, वहां पर आ जाएगा, चार शब्द दे देंगे, ये मन है, अतः है, और क्या, व्यय और क्या। और उन्होंने पूछा किस विकल्प में अयोगवाह ध्वनि है, अयोगवाह ये रहा, आपको पहचानना आना चाहिए। मान लो ये दे दिया, ये ये दे दिया दंश, किस विकल्प में अयोगवाह ध्वनि है? या ये भी है और ये भी है, हमें पहचानना आना चाहिए। इसलिए आप लोग अनुस्वार को और विसर्ग को, इन दोनों को अलग से स्वतंत्र वर्ण माने और इनको पहचानने की क्षमता माने, इस दृष्टि से हम लोग तैयार करेंगे। तो देखो अयोगवाह है, स्वर के बाद इनका आगमन होता है और स्वर और व्यंजन से भिन्न है, ये स्थिति है। आ, हम लोग सेकंड पेपर उर्दू नहीं शुरू नहीं कर पाएंगे, उर्दू नहीं कर पाएंगे भाई। या आप सब इंस्पेक्टर भर्ती, study with Ganesh, sub inspector भर्ती पहले ये, ये, ये भर्ती इसका रिजल्ट आ जाए उसके बाद ही आएंगे, इसके बाद या और गुड मॉर्निंग बिल्कुल एल आर मीणा साहब, एक्स आर्मी, गोरखाराम सिनवार, सेकंड की क्लास अलग से नहीं होगी क्या? होगी ना, कैसे नहीं होगी? लेकिन जहां तक Second Grade और फर्स्ट ग्रेड जो व्याकरण चलेगी, जो काव्यशास्त्र कॉमन है वो तो एक ही होगा, इसलिए बहुत सा कॉमन टॉपिक है। काफी आपकी तो रचनाएं तक कॉमन टॉपिक हैं, हिंदी साहित्य तक इतिहास का कॉमन टॉपिक है। इसलिए आप जहां पर फिर आपका अलग से टॉपिक होगा व्याख्याता का, वो बिल्कुल अलग होगा। इसलिए आप, आप इसको इस दृष्टि से देखिए। रचनाएं सबिष्टा रचनाएं डॉक्टर, डॉक्टर किरण शर्मा पढ़ाएंगी, वो बहुत, आ, वो parishkar कॉलेज में लेक्चरर है, एमए को पढ़ाती हैं वो, एमए को नेट, नेट तैयार की, उनके स्टूडेंट्स नेट है, डॉक्टर किरण शर्मा के स्टूडेंट्स नेट है, तो वे इसको पढ़ाएंगी और डॉक्टर रीटा जी पढ़ाएंगी। इसलिए उनको आप समझिए कि वो बहुत काबिल लोग हैं। रीटा जी बहुत अनेक पुस्तकों की लेखिका है और हिंदी साहित्य के इतिहास की रचनाओं की विदुषी हैं, तो वो आपको पढ़ाएंगी। आ, किसी ने पूछा है कि री को के बाद ही क्यों मिला स्वरों में, री को ऊ के का स्थान, री को ऊ का स्थान क्यों मिला? ये देखो, ये, ये विभाजन किया इन्होंने, उच्चारण स्थान के आधार पर इनका विभाजन किया गया है इस वजह से। और ये केवल री नहीं है, री और री है, दीर्घ री है, दीर्घ री है इस वजह से। तो अब देखिए ऊ में जीभ ऊपर जाती है, उसके बाद से फिर जीभ नीचे आएगी, वहां पर री आएगा। तो ये आगे बताएंगे, ये ऊ, ऊ और ऊ में जीभ यूं पलट करके आती है, उसके बाद में आती री, री आती है और संस्कृत की री और आती है। ये विभाजन संस्कृत के जमाने का। या आ, देखो हिंदी स्वर, हिंदी स्वर की बात कर रहा हूं, ये ध्यान रखना, स्वर नहीं हिंदी स्वर, संस्कृत के स्वर नहीं, संस्कृत के स्वर अलग है। ये रे हिंदी स्वर ग्यारह, ये ग्यारह स्वर हैं हिंदी के, बिल्कुल ग्यारह स्वर संख्या भी आ सकती है।
और इनमें क्या क्या है देखो, ए, आ और ये आ, ये बिल्कुल गृहीत स्वर है, ये अंग्रेजी से लिया। आजकल हम काफी बोलते हैं, हम बोलते हैं डॉक्टर, बोलते हैं डॉक्टर, कॉलेज, ये देखिए कॉलेज, और ये देखिए हॉल, हॉल, ये अलग स्वर है। देखो यह है हाल, हालचाल सुनाइए, और यह है हॉल, हॉल का मतलब बड़ा कमरा, और यह है होल, होल, होल का मतलब है बिल्कुल छेद, एच ओ एल ई, या होल यानी तमाम, डब्ल्यू एच ओ एल ई। इसका मतलब हा, यह है आ और यह है औ। आ, कई लोग बिंदी लगा देते, नो बिंदी नहीं होगी, केवल चंद्र होगा, केवल चंद्र, ये नहीं होगा। और ये है ओ, ये ओ है। अब ये आ और ओ के बीच की ध्वनि है, आ, अ, ओ, आ, हा, हाल, हालचाल सुनाइए, हा, आ, ओ, थोड़ा मुंह को और गोल कर लीजिए, ओ, और और गोल कीजिए, ओ, आ, अ, ओ। यह है हाल, यह है हॉल और यह है होल। इसका मतलब आप देखिए, केवल इस स्वर की वजह से हमारे शब्द का अर्थ बदल जाता है। यह हमने लिया है अंग्रेजी से, अब यह ग्रहण कर लिया और इसकी देवनागरी लिपि में मानक जो स्टैंडर्ड देवनागरी लिपि है 1964 में भारत सरकार के द्वारा उसका जो मानक स्वरूप जारी किया गया, उसमें इसके लिखने के चिन्ह को भी स्वीकार कर लिया। और ये लिखने का चिन्ह है और व्यंजन आए तो ये लो, ये तो है आ, ये तो इसकी मात्रा है और ये इसकी मात्रा है। ये हमारा गृहीत स्वर है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? गृहीत, ग्रहण किया हमने, अंग्रेजी भाषा से ग्रहण किया। आगे व्यंजन आएंगे, क ख ग घ, ये देखिए आप, क ख ग ज फ, वो व्यंजन आएंगे, वो भी गृहीत व्यंजन है। आ, अंग्रेजी से कोई गृहीत व्यंजन नहीं है, केवल स्वर है। लेकिन अरबी और फारसी से हमने व्यंजन गृहीत किए, वो जो व्यंजनों में पढ़ेंगे तब आएंगे। तो देखो ये गृहीत हो गया। ये सभी के सभी, ये सभी के सभी मूल स्वर है, ये सभी हिंदी के सभी ग्यारह मूल स्वर हैं। आप किसी को, किसी को दो स्वरों से मिलकर के नहीं बने। लोगों को बहुत बहुत ही ऐसा है। या रमेश पारीक कब क्या यार, कन्यादान में दो समास है क्या? अभी अभी कहां पर आपका कंसंट्रेशन, आपको ध्यान देना चाहिए, तभी तो ऐसे ही तो हम लोग जो चीज चल रही है उसको बहुत बारीकी से पढ़िए। इसका मतलब देखो संस्कृत में क्या था, यहां पर संस्कृत में री स्वर था, और एक री नहीं, ये तो है ह्रस्व री, और ये दीर्घ री भी था, ये दो बार लिखा जाता है दीर्घ री। ये जैसे पितृ पितृण होता है, लेकिन ये तो अब केवल संस्कृत में चलता है। हम इसको लिखने में काम में लेते हैं। देखो आपको बहुत कंफ्यूजन होगा, एक है बोलना और एक है लिखना। लिखना, बोलने का संबंध है भाषा से और लिखने का संबंध है लिपि से। हम बात अभी भाषा की कर रहे हैं, लिपि की नहीं। हमें मालूम है हम जो ये है ऋण, इसको बोलेंगे ऋण, ऋण। इसमें चार वर्ण है, र, ई, ण, ए। री बोलेंगे री, पहले बोलेंगे र व्यंजन, फिर बोलेंगे ईश्वर। अब आप बताइए कि ये है ही कहां, इसका अस्तित्व खत्म है। इसका मतलब ये स्वर संस्कृत में था, अब ये जो है व्यंजन में बदल चुका है। इसका उच्चारण व्यंजन की तरह का उच्चारण, उच्चारण का संबंध है। हम लिखने में इसको ऐसे ही लिखेंगे, ऐसे नहीं लिखेंगे। लिखने में ऐसे नहीं लिखेंगे। क्यों? उसका कारण है हमारी परंपरा। संस्कृत भाषा में भी और हिंदी में भी जो किताबें लिखी पड़ी हैं, जो किताबें लिखी पड़ी है, ये देखिए ऋण लिखा पड़ा, ऋण, ये ऋषि हमारा ऐसे ही लिखा पड़ा, ये ऋतु हमारी ऐसे लिखी पड़ी है। अब अगर बच्चे को हम ये नहीं सिखाएंगे तो, तो किताब ही नहीं पढ़ पाएगा। तो अब या तो सारी किताबें बदलो और सबकी जगह ऋण जैसा बोलते हैं वैसा ही लिखो, ऐसे ऐसे लिख दीजिए। लेकिन ये तो खरबों रुपए का मसला है। सारे पाठ्य, सारी पुस्तकें बदल दो बच्चे के लिए, ये संभव नहीं है। इसलिए जब पुराना साहित्य पढ़ेगा, भले वो री बोले व्यंजन बोले, लेकिन पुरानी किताबों में सब में री लिखा पड़ा है, संस्कृत में भी और हिंदी की किताबों में। इसलिए बच्चे को ये सिखाते हैं, हैं कि तुम इसको क्या बोलोगे, री बोलोगे। तो बोलने में री बोलोगे, लिखने में ऐसा चलेगा। तो ये बहुत से व्यावहारिक प्रश्न हैं, इसलिए लिपि में वैसा परिवर्तन नहीं हो, है होता जैसा कि हम बोलते हैं। हम बोलते हैं री और लिखते हैं ये। तो ये परंपरा की वजह से, पुस्तकों को पढ़ने योग्य बच्चे को बनाने की वजह से हम लोग लिपि में इसको ज्यों का त्यों मेंटेन किए हुए हैं। लेकिन इसका मतलब यह नहीं समझना कि इसका उच्चारण री हो गया। अब मैं आपको थोड़ा सा बहुत बारीकी से ले जा रहा हूं। देखो, ये संस्कृत में री स्वर क्यों था और हिंदी में ये री स्वर कैसे खत्म हो गया। और ये हिंदी में नहीं, पाली से खत्म हो गया। संस्कृत की बेटी है पाली। आज से ढाई हजार वर्ष पहले ये जो है री व्यंजन में बदल गया, फिर प्राकृत और अपभ्रंश में तो बदला ही बदला और हिंदी में तो बदल ही गया। देखो, बहुत ध्यान से देखिएगा, वरना तो आप बार बार लोग इसी में उलझाते रहेंगे, क्योंकि किताबें लिखी गलत लिखी पड़ी हैं और परीक्षा में प्रश्न भी आ चुके हैं कि री हिंदी में री स्वर है या नहीं है, और ये बिल्कुल प्रश्न संभावित है और आप हिंदी में री को स्वर नहीं मानेंगे। देखो, संस्कृत में ये री यहां से बोला जाता था और तब हमारी जो जीभ थी वो ऐसे अधर में रहती थी। देखो ये जीभ, ये रहा हमारा ऊपर का बिल्कुल तालू, मूर्धा, मूर्धा यहीं से शुरू होता समझिए आप। तो यहां जीभ अधर में रख करके हम इसको बोलते थे, इसलिए इसको लगातार बोल सकते थे, लगातार बोल सकते थे, ये स्वर था। रे रे, एक बोलूंगा ई, वो तो आज भी बोलते हैं, वो स्वर है। और एक बोलूंगा रे, जीभ दूर होकर के बोली जाती थी। आगे चल करके, ध्यान से सुनना आप, आगे चल करके ये जीभ यहां टच करके बोली जाने लग गई और इसका उच्चारण हो गया री। देखो रे, रे बोलिए, रे, जीभ टच करती है क्या आपके ऊपर तालू पर? रे रे टच करती है ना। और बोलिए री री री, टच करती है ना। जब टच करती है, ये बोल रहे हैं आप, इसका उच्चारण क्या कर रहे हैं? क्या जीभ दूर रहती है? ऋतु ऐसा बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं आप? आप बोलते हैं ऋतु, री री। अगर जीभ टच कर गई री बोलने में तो फिर ये स्वर नहीं रहा। संस्कृत के जमाने में ढाई हजार वर्ष पहले से, पाली के पहले से इसको दूर से यों यों दूर से बोलते थे। तो आप देखिए ये जो उच्चारण है, ये जो उच्चारण है, ये उच्चारण है री का, और ये जो टच कर गया, ये जो टच कर गया, ये उच्चारण है री का। यही अंतर है। बताया था ना आपको स्वर और व्यंजन में क्या अंतर है। स्वर में बिना अवरोध के, बिना बाधा के लगातार बोल सकते हैं, और व्यंजन में मुख में कहीं ना कहीं अवरोध आएगा और अवरोध हटेगा। री में ऐसे ही अवरोध आता है, री जीभ को फिर से हटाते तब जाकर के री बोलता है। इसका मतलब ये जो जीभ दूर दूर अलग रहती थी री स्वर वाली, वो स्वर वाली टच कर गई। ये जो हमारे बोलने में जो परिवर्तन आया, ये परिवर्तन पाली भाषा से शुरू हो गया और फिर अपभ्रंश और प्राकृत और अपभ्रंश वहां तक आ गया। इसलिए ये री स्वर पाली में ही नहीं रहा, प्राकृत में भी नहीं रहा, अपभ्रंश में भी नहीं रहा, हिंदी में तो रहा ही नहीं। लेकिन जो लोग बहुत अच्छी तरह से हिंदी व्याकरण की आधारभूत पुस्तकों को नहीं पढ़ते, हिंदी व्याकरण की अच्छी पुस्तकों को नहीं पढ़ते, और केवल संस्कृत में आई यू लिखने, लिप, एक तो लिपि के चक्कर में रहते हैं, और जो संस्कृत की व्याकरण के चक्कर में रहते हैं, लिपि के चक्कर में, लिपि में री लिखा जाता है और संस्कृत व्याकरण में री स्वर है, उसके चक्कर में रहते हैं, वो हिंदी व्याकरण को नहीं जानते और हिंदी व्याकरण के इस प्रश्न में उलझ जाते हैं। तो देखो, मोटी बात यह है कि हमारे ग्यारह स्वर हैं, सभी मूल स्वर हैं, री स्वर नहीं है। देखो, ये री और री संस्कृत भाषा में प्रयुक्त स्वर हैं और ये हिंदी में स्वर नहीं रहे। री का उच्चारण क्या हो गया? री हो गया, इसमें र व्यंजन हो गया और ई स्वर हो गया। इसका मतलब ये अलग से स्वर नहीं है, र व्यंजन की तरह उच्चारण है, अतः यह स्वर नहीं है। अ अंग्रेजी भाषा से गृहीत ये स्वर है। ये सब मैं आपको उदयनारायण तिवारी, उनका हिंदी भाषा का उद्भव और विकास, हिंदी भाषा उद्भव और विकास उनकी पुस्तक है। भोलानाथ तिवारी इनकी पुस्तक का नाम ही है हिंदी भाषा, और हरदेव बाहरी की भी हिंदी भाषा का विकास। ये सब बहुत महत्वपूर्ण वैयाकरण है, हिंदी के आधिकारिक विद्वान है। और फिर हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में इन्हीं की पुस्तकों के मैं उदाहरण प्रस्तुत करूंगा बिल्कुल, और इन्हीं के आधार पर मैं बात कर रहा हूं, मेरी तरफ से कोई बात नहीं है। तो आप इसको जो, जो आपको पढ़ना, इसको आप अच्छी तरह से देखिए। हिंदी स्वरों का वर्गीकरण, और री गायब हो गया, हमारे उच्चारण में नहीं हुआ, वो री बदल गया, स्वर में री जो है वो व्यंजन की तरह बदल गया, व्यंजन में बदल गया। इसलिए अब देखो हिंदी स्वरों का वर्गीकरण, ये इंपॉर्टेंट है। और हर स्वर के, हर स्वर की पांच विशेषताएं और हर व्यंजन की पांच विशेषताएं, ये पांचों विशेषताएं बहुत वैज्ञानिक ढंग से मैं आपको समझाऊंगा, अच्छी तरह से समझाऊंगा। इनमें से बिल्कुल दो प्रश्न आए हुए हैं Second Grade में, तो बिल्कुल आने वाले हैं। इसलिए, इसलिए जिनको Second Grade हिंदी की तैयारी करनी है और जिनको व्याख्याता वाले जो लोग हैं, वे लोग भी इस बात को अच्छी तरह से समझें। या देखो, पहला वर्गीकरण का आधार है ह्रस्व। पहली बात तो देखिए, ये ह्रस्व नहीं होता, नो, ये ह्रस्व होता है। है में रह लगा हुआ है, है में रह लगा हुआ। और ह्रस्व का और दीर्घ का मतलब क्या होता है? ह्रस्व का मतलब छोटा, दीर्घ यानी बड़ा। ये छोटा और बड़ा किस आधार पे? कोई आकार के आधार पे ना, बोलने वाले लगने के समय के आधार पर। जिसमें समय कम लगता है वो है ह्रस्व स्वर, और जिसमें समय ज्यादा लगता है वो है दीर्घ स्वर। तो देखो ये छोटा और बड़ा इस दृष्टि से आप लोग अगर मुझसे बिल्कुल वैज्ञानिक वैज्ञानिक हिंदी व्याकरण पढ़ना चाहते हैं और आगे चल करके संधि उपसर्ग प्रत्यय भी अच्छी तरह से करना चाहते हैं तो इस वर्ण विचार का जो वैज्ञानिक विश्लेषण है उसको आप मुझसे जरूर पढ़ें। ये वैज्ञानिक विश्लेषण ये मैंने बाकायदा मेरे खून में वो जो मैंने जिया है इसको, और संस्कृत व्याकरण से हिंदी व्याकरण की प्रकृति को अलग से समझ करके ढाल करके काम किया है, इसको आप समझिएगा। देखो वर्णों के वर्गीकरण के आधार हैं दो, मैंने अभी बताए थे पांच, ये है नंबर वन और प्रयत्न है चार। चार प्रकार के प्रयत्न और उस आधार पर पांच विशेषताएं हमको ध्यान रखनी है। एक, उच्चारण स्थान कहां से बोला जाता है, वर्ण कौन, स्वर या व्यंजन, तो उच्चारण स्थान पर एक प्रश्न आता है। और एक प्रयत्न, बोलने में क्या-क्या प्रयत्न होते हैं, वो प्रयत्न होते हैं चार प्रकार के। नाक से बोलते हो कि मुंह से बोलते हो, इस आधार पे। गले में कंपन होती है कि नहीं होती, इस आधार पे। हवा ज्यादा देते हो कि कम देते हो, इस आधार पे। होठों को गोल रखते हो कि नहीं रखते हो, इस आधार पे। जीभ को ऊपर ले जाते हो कि नीचे रखते हो, इस आधार पे। अनेक प्रकार के प्रयत्न हैं, उन प्रयत्नों के आधार पर और उच्चारण स्थान के आधार पर, तो प्रयत्न के आधार पर चार विशेषताएं तय होंगी और इसके आधार पर यह तय होगी। और सर जी आपकी कोचिंग का कोर्स हिंदी फर्स्ट ग्रेड व्याख्याता का खरीदा हुआ है, उसमें नई बुक अभी तक नहीं आई। नई बुक तो अभी आएगी मार्केट में, अभी है, या थोड़ा पाठ्यक्रम पे भी हो सकता कोई परिवर्तन हो जाए, क्योंकि आरपीएससी ने अभी आरएएस के पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया है, आपके पाठ्यक्रम में कोई परिवर्तन हो जाए तो उस परिवर्तन की इंतजार कर रहे हैं इसलिए। लेकिन अभी तक तो जो कुछ है उस आधार पे आप पढ़ते चलिए। आ, देखो स्वर के उच्चारण में लगने वाला समय और ह्रस्व कम समय में उच्चरित और दीर्घ अधिक समय, अधिक समय का मतलब दुगना, दुगने समय में उच्चरित होता है। और देखो ह्रस्व स्वर, ह्रस्व स्वर हमारे तीन, दीर्घ ये मत समझ लेना कि ए का रूप आ होता है और ई का ई होता है और ऊ का ऊ होता है, नो, ये अलग स्वर है, ये अलग स्वर है, ये अलग स्वर है, ये अलग स्वर है, ये अलग है, ये अलग है। दीर्घ संधि हो जाती है, संधि का कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग है, इसलिए आप उससे कंफ्यूजन मत कीजिए कि एर ए आ हो जाता है, ना होता ही नहीं। उच्चारण देखिए ना, ए ही होगा, आ अगर हो गया तो बिल्कुल उसका बोलने का तरीका ही अलग हो गया। ए अलग है, आ अलग है, ए की पांच विशेषताएं अलग है और आ की पांच विशेषताएं अलग है।
और ये देखो तीन तो ये और ये दीर्घ स्वर ये। हम लोग, कुछ लोग इसको छोटा मान लेते हैं, नो, ये भी ए। तो देखो आ ओ, ये भी दीर्घ है, ई दीर्घ है, तो इस, इसका तो दीर्घ ये हो ही गया, इसका दीर्घ ये हो गया और इसका दीर्घ ये हो गया, और ये ए और आई और ओ और औ ये सब दीर्घ ही दीर्घ है। देखो हम लोग इनका उच्चारण देखिए, इसके, इसका उच्चारण एक, एक तारा बोले तुन तुन तुन, एक, और यह है एक, एक, जल्दी से बोल गए ई, क्योंकि ह्रस्व स्वर है, लेकिन एक नहीं बोला, एक, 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 इसका मतलब इसके बोलने में ज्यादा समय लगता है, इसलिए दीर्घ स्वर है, जबकि ये ई ह्रस्व स्वर है। इनको थोड़ा सा अच्छी तरह से कीजिए। हमारे यहां पर आ, श्याम शर्मा जी बहुत विदुष, विद्वान और विदुषी हमारे राजनीति विज्ञान के पढ़ाएंगे, जो भी पढ़ाएंगे, हमारे सुजाता जी पढ़ाएंगी, हमारे और दूसरे टीचर्स हमारे हिंदी इसको राजनीति विज्ञान को पढ़ाएंगे, वे सब एक से एक विद्वान हैं और ख़ासतौर से बच्चों के लिए समर्पित हैं। परीक्षाओं में कैसे आएंगे उसी आधार पे होंगे, चाहे वो हमारे इतिहास पढ़ाएं, हम उन सब्जेक्ट्स को पढ़ाएंगे नहीं, हमारे खास तौर से कॉमर्स पढ़ाएंगे, हम राजनीति विज्ञान पढ़ाएंगे, इतिहास पढ़ाएंगे और हिंदी पढ़ाएंगे। इन मोटे रूप से चार और एक चौथा जो है हमारा आ, उसको हम पढ़ा रहे हैं इंग्लिश, इस पे हम पढ़ाएंगे। इसलिए आप तो आ, आप हमारे यहाँ पर आ, कोशिश कीजिए कि हमारे यहाँ की क्वालिटी से आप जुड़ें। हाँ, री कहाँ, अच्छा क्या री स्वर में शामिल नहीं है? बिल्कुल अनीता जी, री स्वर में शामिल नहीं। हिंदी के इतिहास की भी क्लासेस साथ में ही शुरू कीजिए। अभी अभी ठहरो ठहरो, अभी वार्म अप होने दो, अभी बहुत ज़्यादा भारी पड़ जाएगा, बहुत भारी पड़ जाएगा। और अच्छी तरह से आ, आ, या हिंदी सर टारगेट बैच है बिल्कुल, ये समझिए। हम लोग हम लोग ऑनलाइन के माध्यम से व्याख्याता व्याख्याता बनाएंगे, Second Grade बनाएंगे। यह हमारा संकल्प, आपका तो संकल्प है ही नहीं, आपका तो संकल्प है ही, हमारा भी संकल्प है, व्याख्याता बनाएंगे। बस मैं अभी इतनी सी बात करूंगा, आज बहुत प्रारंभिक बातचीत ज़्यादा हुई, कल डायरेक्ट यहां से अपन काम शुरू करेंगे। मैं आपको फिर से निवेदन करना चाहता हूं, बिल्कुल parishkar की क्वालिटी से अब आपको कोई शंका नहीं है। बहुत से लोगों ने कोर्स ले लिया, जिनको कोर्स है यूट्यूब पे कुछ दिनों चलेगा ये कोर्स, उसके बाद में जैसा पहले चलता था, जिनको आपको परखना और किसी को परखना हो तो परख लीजिए, parishkar को और कोई परखने की कसर हो तो आप परख लीजिएगा। उसके बाद में यूट्यूब पर ये बंद हो जाएगा और ये ऐप पे ही चलेगा। लेकिन आपके सामने इसको प्रस्तुत किया जा रहा है कि हम बिल्कुल हर बारीक चीज़ का आपके सामने विश्लेषण करें ताकि कोई भी प्रश्न आ जाए आप कर सकें। पिछली बार जिन लोगों ने Second Grade और फर्स्ट ग्रेड दिया है, मैं अपनी हिंदी की बात कर रहा हूं, दूसरे सब्जेक्ट्स वाले दूसरे अपनी बात करेंगे, उनको मालूम है कि ऐसा लग गया कि पेपर छप कर ही आया, हमारे नोट्स में से पेपर आया। ऐसा हुआ है, ऐसा होगा। क्यों? क्योंकि हम लगभग जितनी इंपॉर्टेंट चीजें, लगभग सभी चीजें आपके सामने पढ़ेंगे, आपको पढ़ाएंगे और आपके सामने वैज्ञानिक ढंग से उसको प्रस्तुत करेंगे, अर्थात समझाएंगे। इसलिए परीक्षा में कोई भी प्रश्न आए आप वो काम कर सकें। विश्लेषणात्मकता हमारी शिक्षण पद्धति है। उसी विश्लेषणात्मकता से दामोदर पारिक ने कहा कि मेरे 120 नंबर आते जो 146 आ गए, 150 में से रीट में। और दूसरे और दूसरे आप आप parishkar world पे देखिए, जो जिन लोगों ने रीट में 145, 100, 145 वाले को पढ़ी है, आप राहुल को पढ़िए, उसको सुनिए, देखिएगा। ऐसे 144 को, 143 को देखिए, सबने जिस तरह से जिस शैली की विशेषता की बात की है वो है विश्लेषणात्मकता। क्योंकि हम विश्लेषणात्मकता पढ़ाएंगे, विश्लेषणात्मकता से गलतियां न्यूनतम होती है, इसलिए प्रश्न में जो उत्तर अधिक सही होते हैं और अंक ज्यादा आते हैं। ये बिल्कुल जादू है और ये parishkar के पास जादू है। Thank you very much. मैं आज आपसे यहीं पे विदा लेता हूं और कल कल से फिर हम लोग आगे इसको शुरू करेंगे। अभी दो तीन दिन यह जो वर्ण विचार है ये सेकंड ग्रेड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी सेकंड ग्रेड हिंदी का एग्जाम देगा उसके लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो लेक्चरर फर्स्ट पेपर वाले में जो हिंदी है उसके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। दो तीन दिन के बाद में वे लोग जब मैं संधि शुरू करूं तब डायरेक्ट उसको ज्वाइन कर सकते हैं और वैसे अपने ज्ञान के लिए जिसको पढ़ना चाहें बिल्कुल स्वागत है। नमस्कार।
स्कूल व्याख्याता और टीचर ग्रेड सेकंड के लिए 1 दिसंबर से लाइव क्लासेस शुरू। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। टीचिंग के लिए जाने जाने वाला सिर्फ एक ही नाम parishkar अब करवाने जा रहा है आपको लाइव क्लासेस स्कूल व्याख्याता के लिए और टीचर ग्रेड सेकंड के लिए। यदि आप स्कूल व्याख्याता बनना चाहते हैं या टीचर ग्रेड सेकंड में अपनी जॉब निश्चित करना चाहते हैं तो आज इंस्टॉल करें parishkar world ऐप, हमारा कोर्स परचेज करें और लाइव क्लासेस के साथ अपनी नौकरी पक्की करें। खुशखबरी दोस्तों, आप लोगों की बेहद डिमांड पर अब parishkar world आप लोगों के लिए स्कूल व्याख्याता और टीचर ग्रेड सेकंड के लिए संस्कृत का कोर्स भी लॉन्च करने जा रहा है। तो यदि आप पढ़ना चाहते हैं संस्कृत तो आज ही डाउनलोड करें parishkar world ऐप और कोर्स परचेज करें।